हेलो दोस्तों, डब्ल्यू एस क्यूब टेक के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। दोस्तों, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि हम लोग एक कंप्लीट प्लेलिस्ट आप लोगों के लिए स्टार्ट कर रहे हैं और दोस्तों ये जो प्लेलिस्ट है वो अपने पास है Computer Application को लेकर के, जो क्लास टेंथ की स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग है। दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि हम लोग यहाँ कुल मिलाकर के फोर अलग-अलग यूनिट को डिस्कस करने वाले हैं। जो फर्स्ट यूनिट अपने पास है दोस्तों, उसमें हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं अपने नेटवर्किंग के कॉन्सेप्ट्स को लेकर के कि आखिर नेटवर्किंग क्या होती है, इंटरनेट क्या होता है, नेटवर्किंग के बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जो हमें डिस्कस करने हैं। तो इसमें आज हम लोग जो स्टार्ट करेंगे दोस्तों, बिल्कुल फर्स्ट चैप्टर अपने पास होगा और इस फर्स्ट चैप्टर में हम लोग जिस टॉपिक को डिस्कस करें दोस्तों, वो अपने पास है अपने Internet Basics को लेकर के। दोस्तों इंटरनेट क्या होता है, इसके साथ साथ हम बात करेंगे नेटवर्क क्या होता है, क्योंकि एक्चुअल में हम लोग दोस्तों जानते हैं कि जो हमारा इंटरनेट होता है वो क्या होता है अपने पास इंटरकनेक्टेड नेटवर्क। इंटरकनेक्टेड किसका इंटरकनेक्टेड होगा दोस्तों, वो हो सकता है लोकल एरिया नेटवर्क हो, हो सकता है दोस्तों वो आपके पास मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क हो, हो सकता है वो वाइड एरिया नेटवर्क हो, या इन सब का एक मिक्सचर भी आपके पास हो सकता है। तो दोस्तों फाइनली हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं डेफिनेशंस ऑफ इंटरनेट से लेकर के, और धीरे-धीरे दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बहुत सारे नेटवर्किंग के कॉन्सेप्ट्स बताने वाला हूँ। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ देखते हैं अपना एजेंडा क्या रहेगा, कुछ कौन-कौन से टॉपिक है इस चैप्टर में जो हम भी हमें डिस्कस करने हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग देखेंगे एक इंट्रोडक्शन चैप्टर का, उसके बाद हम लोग बात करेंगे यहाँ पर नेटवर्क आपके पास क्या है, यानी इंटरनेट क्या है और उसके कंपोनेंट्स क्या-क्या होते हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग बात करेंगे यहाँ पर वर्ल्ड वाइड वेब को लेकर के, यानी कि डब्ल्यू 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 क्या है, क्या इसका काम है। उसके बाद दोस्तों हम लोग देखेंगे differences between W W W and internet. तो इंटरनेट क्या था और डब्ल्यू डब्ल्यू क्या है। कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, हमें लगता है जब हम लोग लिखते हैं कि like W W W dot Facebook dot com, तो हमें लगता है दोस्तों डब्ल्यू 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 अपने आप में इंटरनेट है, जबकि बिल्कुल ऐसा नहीं होता है। डब्ल्यू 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 अलग है, इंटरनेट अलग है। तो उसके डिफरेंस क्या है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ दोस्तों हम लोग देखेंगे अपने इंटरनेट की कुछ टर्मिनोलॉजीज को देखेंगे। दोस्तों इंटरनेट में बहुत सारे टर्म है जो हम लोग यूज करते हैं, वो सारे हम लोग देखेंगे। आई होप दोस्तों इतने ही चैप्टर जो है आज इस वीडियो में हो पाएंगे, और आगे के वीडियोस में दोस्तों हम लोग जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो अपने पास आएगा दोस्तों वेब सर्वर। वेब सर्वर क्या होता है, साथ में देखेंगे हम लोग services provided by a server. एक सर्वर आपको कौन-कौन सी सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड करवाता है, वो भी हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे। ऐसे ही दोस्तों हम बात करेंगे वेबसाइट्स क्या होती है, वेबसाइट्स के कंपोनेंट्स क्या होते हैं, एक वेबसाइट्स और पोर्टल के बीच में डिफरेंसेस क्या होते हैं। साथ में दोस्तों हम बात करेंगे अपने वेब पेजेस को लेकर के, व्हाट डज इट कंटेंट। एक जो सिंपल सा एक वेब पेज है, एक वेबसाइट का जो एक सिंपल सा एक पेज है वो क्या-क्या कंटेंट करता है, ठीक है, यानी कि component of a web page क्या है, what make a web page works, ठीक है। इसके साथ हम देखेंगे difference between a web page and website, एक वेब पेज और वेबसाइट्स के बीच के डिफरेंसेस, उसके कंपोनेंट्स वगैरह, वो क्या-क्या कंटेंट रखता है, वो सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। साथ में दोस्तों हम यहाँ पर बात करेंगे अपने वेब ब्राउजर्स को लेकर के, ब्लॉग्स को लेकर के, टाइप्स ऑफ ब्लॉग्स को लेकर के, advantage and disadvantage of blog को लेकर के।
वेब एड्रेसेस क्या है, यानी कि यूआरएल क्या होता है, एलिमेंट ऑफ अ यूआरएल क्या है। दोस्तों न्यूज़ ग्रुप को लेकर के बात करेंगे, यूजिंग अ न्यूज़ ग्रुप हम लोग देखेंगे उसको कैसे हम लोग यूज करते हैं। साथ में एचटीएमएल क्या है, प्रोटोकॉल क्या है, ये सारे टॉपिक्स अपने जो है इस चैप्टर से रिलेटेड होंगे। तो ये सारे हम लोग एक एक करके आगे डिस्कस करते हुए जाएंगे। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कंप्यूटर नेटवर्क को लेकर के कि आखिर आपका कंप्यूटर का नेटवर्क क्या होता है। दोस्तों जब भी आप इंटरनेट कहते हैं तो इंटरनेट की एक फुल फॉर्म होती है, that is interconnected network. Interconnected network को शॉर्ट में बोल दिया आपने इंटरनेट, और उसको और शॉर्ट में बोल दिया दोस्तों हम लोगों ने नेट। तो देखिए अपने पास नाम क्या आ रहा है, कंप्यूटर नेटवर्क। तो ऑब्वियस है दोस्तों इसमें क्या होगा, हमारे पास हमारे दो कंप्यूटर जो है वो आपस में कनेक्ट होंगे, एक कंप्यूटर इस कंप्यूटर के साथ कनेक्ट हो रहा है। आज के टाइम पे दोस्तों अगर आप स्मार्टफोन को यूज करें तो स्मार्टफोन भी अपने आप में एक टाइप का कंप्यूटर होता है। तो दोस्तों यहाँ अगर मैं आपसे कह रहा हूं कि दो आपके कंप्यूटर कनेक्ट हो रहे हैं, इसका मतलब एग्जैक्टली दो कंप्यूटर नहीं, कोई भी दो डिवाइसेस दोस्तों जो आपस में कनेक्ट होते हैं वो आपके पास क्या करता है, एक नेटवर्क बनाता है। लाइक दोस्तों हो सकता है कि आपकी एक टीवी जो है, ठीक है, और आपका जो रिमोट है, उन दोनों के बीच में कहीं एक नेटवर्क बनता है, तो वो भी आपके पास दोस्तों एक टाइप का नेटवर्क है, ठीक है। इसी टाइप से दोस्तों आपके जो मोबाइल में अगर आप गाने सुन रहे हो दोस्तों, अगर आप लोगों ने हेडफोन लगा रखा है, आपने ब्लूटूथ के थ्रू, वाईफाई के थ्रू उसको कनेक्ट कर रखा है, तो दोस्तों वो भी आपके पास एक टाइप का नेटवर्क होता है। ऐसे ही जब कभी भी आप अपने मोबाइल के डेटा को अपने लैपटॉप में या अपने डेस्कटॉप में जब कन्वर्ट, उसको जो ट्रांसफर करते हैं तो दोस्तों वो भी एक टाइप का नेटवर्क है जिसको हम लोग शायद पर्सनल एरिया नेटवर्क कहते हैं। आप ये जानते होंगे पर्सनल एरिया नेटवर्क क्या हो गया, जिसमें हमारी पर्सनल चीजें, जिसमें मेरा पर्सनल स्मार्टफोन है या फिर मेरा पर्सनल लैपटॉप है, मेरा पर्सनल कंप्यूटर है, वो जब आपस में कनेक्ट होते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, personal area network. Local area network कह सकते हैं, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क कह सकते हैं, वाइड एरिया नेटवर्क कह सकते हैं। बहुत सारे अपने पास अलग अलग टाइप के नेटवर्क होते हैं जो मैं यहाँ आपको इमेज में दिखा भी रहा हूँ और अभी हम इसको डिस्कस भी करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ हम लोग बात करने वाले हैं, a computer network is a group of computer link to each other that enables the computer to communicate with other computer and share their resources, data and application. तो दोस्तों इस कंप्यूटर के पास कुछ डेटा पड़ा है, ये इसको डेटा भेज सकता है, डेटा वो इससे ले सकता है। इसके पास दोस्तों कोई आ, कह सकते हैं एप्लीकेशंस हैं, कुछ सॉफ्टवेयर्स हैं जो इसमें पड़े हैं, तो दोस्तों ये कंप्यूटर उसको यूज कर सकता है। ऐसा भी हो सकता है दोस्तों अपने पास एक टाइप का प्रिंटर हो और वो प्रिंटर ये लैपटॉप भी यूज कर सकता है और ये भी यूज कर सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर अपन एक नेटवर्क बना रहे हैं जिसमें क्या करें, एक प्रिंटर को अपन शेयर करवा रहे हैं, तो ये एक रिसोर्स है, ठीक है। रिसोर्सेज एक ये बहुत कॉमन नाम है, जब आप नेटवर्क सुनते हैं तो दोस्तों नेटवर्क में क्या होता है, हम लोग ये तो डेटा को शेयर करते हैं, अपने सॉफ्टवेयर को शेयर करते हैं या अपने रिसोर्सेज को शेयर करते हैं। रिसोर्सेज जैसे कि दोस्तों हम कह सकते हैं प्रिंटर को आप जो है वो शेयर कर सकते हो, आप अपने स्कैनर को शेयर कर सकते हो, इसी टाइप से दोस्तों आप स्टोरेज को भी शेयर कर सकते हो।
ठीक है, जैसे एक एक्सटर्नल हार्ड डिस्क है दोस्तों, किसी भी टाइप की हार्ड डिस्क है, तो वो हार्ड डिस्क जो है वो मेरे कंप्यूटर के साथ भी शेयर है और दूसरे कंप्यूटर्स के साथ में भी शेयर कर रखी है, तो वो आपके पास क्या है, एक टाइप का रिसोर्सेज है। तो रिसोर्सेज को आप यहाँ पर शेयर कर सकते हो, डेटा को आप शेयर कर सकते हो और एप्लीकेशन को आप शेयर कर सकते हो। दोनों कंप्यूटर आपस में कनेक्ट होते हैं, एक दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। A computer network can be categorized by their size, ठीक है, एक नेटवर्क जो है वो अपनी साइज के अकॉर्डिंग कैटेगराइज किया जाता है। A computer network is mainly of four type, generally चार टाइप के आपके पास होते हैं। एक दोस्तों होता है जिसको अपन कहते हैं personal area network. Personal area network में क्या हो जाएगा दोस्तों, आपके पास, मेरे पास मेरा एक फोन हो सकता है और दोस्तों मेरे पास मेरा एक लैपटॉप हो सकता है। इसको मैं आपस में कनेक्ट करता हूं थ्रू वाईफाई या वायर्स के साथ, ठीक है। तो वायर भी हो सकता है, वायरलेस कनेक्टिविटी हो सकती है। दोस्तों इसका डेटा मैं इसके पास या इसका डेटा मैं इसके पास भेज रहा हूं, तो ये आपके पास किस टाइप का नेटवर्क है, एक पर्सनल एरिया नेटवर्क। ऐसे दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग यहाँ पर जो है वो ऐसा एक नेटवर्क बनाते हैं, जैसे दोस्तों मेरा एक ऑफिस है और मेरे ऑफिस में दोस्तों यहाँ पर एक कंप्यूटर ऑपरेटर बैठा है, एक यहाँ पर भी है, एक यहाँ पर भी, एक यहाँ पर भी है। अब दोस्तों ये चार अलग-अलग कंप्यूटर्स थे और चारों पे कुछ ऑपरेटर बैठ के काम कर रहे हैं। तो दोस्तों मैं चाहता हूं कि ये चारों कंप्यूटर आपस में एक दूसरे के साथ शेयर कर सके। सपोज प्रिंट करवाना है तो मैं यहाँ पर दोस्तों एक प्रिंटर लाके लगा दूं, वो सारे कंप्यूटर उसको यूज कर सके। मैं एक हार्ड डिस्क कनेक्ट करना चाहता हूं दोस्तों, चाहता हूं कि वो चारों उसको यूज कर सके। या इसी टाइप से दोस्तों कोई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर मैं चाहता हूं कि ये चारों उसको यूज कर सके, कुछ भी चीजें, ठीक है, जो हम लोग शेयर करवाना चाहते हैं। तो दोस्तों क्योंकि एक बिल्डिंग में है, एक ऑफिस में है, एक ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट है, इसलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क। ये क्या है आपके पास दोस्तों, लोकल एरिया नेटवर्क, ये लिखा है दोस्तों लैन। लोकल एरिया नेटवर्क में क्या होता है, एक बिल्डिंग होती है और उस बिल्डिंग के अंदर दोस्तों कुछ कंप्यूटर आपस में कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। इसी टाइप से दोस्तों एक और नाम आता है जो हालांकि मैंने यहाँ लिखा नहीं, बट शायद आप कभी सुनेंगे। एक नाम आता है दोस्तों campus area network. Campus area network में क्या होता है, दो अलग-अलग बिल्डिंग्स में दोस्तों अलग-अलग लोकल एरिया नेटवर्क है, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है दोस्तों कि हमारे पास यहाँ पर एक बिल्डिंग थी, इस बिल्डिंग के अंदर अपना एक लोकल एरिया नेटवर्क था। ऐसे दोस्तों पास में एक और बिल्डिंग थी, इसके अंदर भी अपना एक लोकल एरिया नेटवर्क था। जैसे दोस्तों मैं एक एग्जांपल दे सकता हूं, आपकी स्कूल की एक बिल्डिंग है और सपोज कि एक बिल्डिंग में दोस्तों आपके पास जो है वो नाइन टू ट्वेल्थ वालों की कंप्यूटर लैब है। इसके जस्ट पास में एक और बिल्डिंग है, उसके अंदर दोस्तों सिक्स टू एट वालों की आपके पास कंप्यूटर लैब है। इसमें भी आपके पास दोस्तों एक लोकल एरिया नेटवर्क है, इस, इस वाली बिल्डिंग में भी आपका एक लोकल एरिया नेटवर्क है। मैं चाहता हूं दोस्तों इन दोनों को आपस में कनेक्ट करवाना, तो ये आपके पास जो एक आर्किटेक्चर बना है इसको अपन क्या कहते हैं दोस्तों, सी ए एन, यानी कि आपके पास क्या कहलाएगा, सी ए एन, ठीक है, कैंपस एरिया नेटवर्क, ठीक है। हालांकि दोस्तों ये मैंने यहाँ मेंशन नहीं किया, मैं वापस आपको कह रहा हूँ क्योंकि कई बार आप कुछ दूसरी बुक्स देखते हैं, कुछ साइट्स पे जाते हैं, कुछ दूसरे वीडियोस पे देखेंगे तो शायद आपको एक और नाम मिल सकता है, कैंपस एरिया नेटवर्क।
ऐसे ही दोस्तों नेक्स्ट आता है आपके पास मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। तो मैं ये हटा देता हूं दोस्तों, कई बार, ठीक है, कई बार क्या होता है अपने पास, चलिए मैं इस तरफ ऊपर इसको रफ कर देता हूं और यहां लिख देता हूं। दोस्तों मेरे घर के पास एक बैंक है जिसका नाम है सपोज पंजाब नेशनल बैंक। इसी तरीके से जब मैं थोड़ा आगे गया तो पता पड़ा एक दूसरे एरिया में और एक बैंक है, ऐसी एक और एक बैंक थी, एक और बैंक थी। इसी टाइप से दोस्तों कई बार क्या होता है कि जब आपके पास एक पूरी सिटी के अंदर अगर अपन बात करें एक पंजाब नेशनल बैंक दूसरी वाली बैंक की ब्रांच के साथ जुड़ी है, ऐसी दोस्तों ये इसके साथ जुड़ी है, ये इसके साथ जुड़ी है, ये इसके साथ, ये इसके साथ, ये इसके साथ, तो ये आपके पास जो एक एग्जाम्पल है वो कहलाता है एम ए एन। मतलब आपकी जो एक सिटी है उस सिटी के अंदर जितने भी दोस्तों पंजाब नेशनल बैंक है आपस में हमने क्या कर रखा है, उन सभी की ब्रांच को कनेक्ट कर रखा है। तो ये आपके पास जो है एक एग्जाम्पल हो जाएगा मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क का। दोस्तों ये रहा मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, यानी कि जो आपके पास शहर भर के जितने भी कंप्यूटर्स होते हैं किसी एक पर्टिकुलर ब्रांच के कह सकते हैं जितने भी सिस्टम्स हैं, ठीक है, एक पर्टिकुलर मैं कह सकता हूं कि यहाँ एक ऑफिस को लेकर के, एक पर्टिकुलर कह सकते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन को लेकर के उसके जितने भी कंप्यूटर्स हैं वो अगर आपस में कनेक्ट है तो वो आपके पास क्या कहलाता है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। जैसे दोस्तों अगर मैं कहूँ इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल बताऊं तो दोस्तों आपके शहर में जो है वो डिक्स कनेक्शंस के केबल, केबल जो है अपन कहते हैं ना टीवी के, टीवी केबल, तो वो आपके पास एक एग्जाम्पल हो सकता है यहाँ पर मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क का। ऐसे ही दोस्तों कई बार क्या होता है कि हम लोग यहाँ पर ये सिटी के अगर बाहर जाकर के बात करें, जैसे दोस्तों मैं कह सकता हूँ कि एक जियो, आप जानते होंगे जियो है ना, तो जियो है, एयरटेल है, ये सब क्या है दोस्तों, मैं इसका एग्जाम्पल इस तरीके से बताना चाह रहा हूँ कि जैसे जियो है और जियो ने आपकी सिटी में आकर के बोला भाई मैं अपनी सर्विसेज दे रहा हूँ, आप लेना चाहते हो क्या? आपने बोला हाँ। तो उस सिटी के अंदर दोस्तों बहुत सारे लोग जो है वो जियो के साथ कनेक्ट हो गए। फिर इसी तरीके से दोस्तों वो दूसरी सिटी में गया, वहां पर भी उसने ऐसे बहुत सारे अपने कस्टमर कनेक्ट कर लिए। ऐसे दोस्तों वो जियो और कहीं सिटी में गया तो वहां पर भी कनेक्ट कर लिए। तो वो कितने तक फैल सकता है उसकी कोई लिमिट नहीं है। यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क जिसका ज्योग्राफिकल एरिया दोस्तों जिसका लिमिटलेस है ना, जिसमें कोई लिमिट नहीं है कि एक पर्टिकुलर सिटी ही होनी चाहिए। आप कह सकते हैं दोस्तों सपोज अगर मैं बात करता हूं अहमदाबाद को लेकर के, तो सिर्फ अहमदाबाद अहमदाबाद को कनेक्ट कर रहे हैं तो क्या बन गया दोस्तों वो मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। लेकिन अगर अहमदाबाद के बाहर जाएगा, लाइक बड़ौदा में आ गया या दोस्तों पालनपुर में आ गया या और कहीं आ गया, ऐसे करते पूरे गुजरात में फैल गया। आगे जाते हुए दोस्तों वहां महाराष्ट्र की तरफ या राजस्थान की तरफ, ठीक है, मध्य प्रदेश की तरफ, उत्तर प्रदेश की तरफ ऐसे फैलता जाएगा। हो सकता है दोस्तों पूरे इंडिया को ये कवर कर ले और उसके बाद अगर आगे जाए तो ये आपके पास एक एग्जाम्पल किसका हो जाएगा दोस्तों, wide area network. Wide area network यानी कि इसके जो कंप्यूटर्स हैं, इसके जो सिस्टम्स हैं वो दोस्तों बहुत दूर दूर तक फैले हुए हैं। अब देखिए जियो अपने आप में इंटरनेट नहीं है।
ठीक है, जियो अपने आप में इंटरनेट नहीं है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि सिर्फ जियो के कस्टमर्स हो, जियो के जितने भी कस्टमर है वो जियो के साथ कनेक्ट हैं, और दोस्तों जियो किसी दूसरे के साथ कनेक्ट नहीं है, जैसे एयरटेल के साथ कनेक्ट नहीं है, बीएसएनएल के साथ कनेक्ट नहीं है, तो दोस्तों क्या आप दूसरे किसी जो सर्विस प्रोवाइडर है उसके साथ आप कनेक्ट हो पाएंगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि जियो को एयरटेल के साथ, जियो को दोस्तों बीएसएनएल के साथ, या दो जो भी दूसरे आईएसपी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है उनके साथ उसको कनेक्ट होना पड़ेगा पहले, तो तब जाकर के दोस्तों वो आपके पास क्या बन पाएगा, एक टाइप का इंटरनेट। इंटरनेट क्या होता है दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं like PAN, LAN, MAN, WAN, ठीक है, इन सभी का जो है एक टाइप का मिक्सचर होगा, इन सभी का एक कॉम्बिनेशन होगा और ये ग्लोबली होगा। सिर्फ इंडिया इंडिया में नहीं कि हमने जो है वो आ, इंडिया में जितने आईएसपी आपस में कनेक्ट कर लिए, नहीं दोस्तों, पूरी दुनिया भर में, दुनिया भर में जितने भी आपके पास कंपनीज हैं आईएसपी, वो सब आपस में कनेक्ट होती है। इनके कुछ रूल्स हैं, कुछ रेगुलेशंस हैं जिनको इनको फॉलो करना होता है, तब दोस्तों ये इंटरनेट सर्विसेज जो है आप तक प्रोवाइड करवा सकते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ बात करते हैं इंटरनेट को लेकर के, तो आखिर इंटरनेट हुआ क्या? इंटरनेट दोस्तों दुनिया भर में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आपस में कनेक्ट हैं, ठीक है, वो आपस में कनेक्ट है, चाहे वो वायर्ड के थ्रू है, चाहे वो वायरलेस कनेक्टिविटी के थ्रू कनेक्ट है। अब इसमें क्या हो रहा है दोस्तों कि जितने भी नेटवर्क थे, जैसे मैं कह रहा था आपको लोकल एरिया नेटवर्क हो गया, या दोस्तों आपके पास वाइड एरिया नेटवर्क है, मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क है, ये सब आपस में कनेक्ट होते हैं, ठीक है, और पूरी दुनिया भर के इंटरकनेक्टेड नेटवर्क जब बनता है तो इंटरनेट क्या है, द इंटरनेट, और आपके पास कह सकते हैं कि आपके पास जो नेट हो गया, ठीक है, internet is the global system of interconnected computer network that uses the internet protocol suite, यानी कि TCP/IP को जो यूज करता है to communicate between networks and devices, इसको आपस में कनेक्ट करवाता है। The internet is used for many things such as electronic mail, online, ठीक है, तो ऑनलाइन चैट करना चाह रहे हैं, ईमेल अगर आप किसी को करना चाह रहे हैं, फाइल ट्रांसफर आप करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो इसके लिए and the interlinked web pages को अगर आप यूज करना चाह रहे हैं तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर जो है वो इंटरनेट को यूज कर सकते हैं, ठीक है। एक छोटी सी डेफिनेशन बताइए इंटरनेट क्या आपके पास होता है। इसी तरीके से दोस्तों अगर हम बात करें तो अब अपने पास एक नाम आने वाला है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, यानी कि world wide web. W W W क्या होता है दोस्तों, तो हम यहाँ पर बात करेंगे कि ये आपके पास एक टाइप का जो है वो एक स्टैंडर्ड है, is a set of programs, standard and protocols governing the way in which multimedia files, यानी कि जो भी आपकी फाइल्स है, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, चाहे वो टेक्स्ट है, चाहे दोस्तों फोटोग्राफ्स है, चाहे ग्राफिक्स है, चाहे वीडियो है, चाहे ऑडियो है, कुछ भी, ठीक है, इन सभी को क्या करता है, इन सभी को दोस्तों क्रिएट करने का या डिस्प्ले करने का काम इसका होता है। तो डब्ल्यू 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 क्या करता है दोस्तों, आपकी जो वेबसाइट है, आपके जो वेब पेजेस हैं, उनके कंटेंट को डिस्प्ले करवाने का काम और उनको क्रिएट करने के लिए जो स्टैंडर्ड है उनको ये हैंडल करता है, ठीक है। आई होप ये चीज क्लियर है कि इंटरनेट पे आपको वेबसाइट बनानी है तो उसके लिए कुछ स्टैंडर्ड है जो एच टी एम एल प्रोवाइड करवाता है, और वो एच जो, क्योंकि वो वेब पेज डिस्प्ले करेगा तो उसके जो स्टैंडर्ड है वो किसके बेस पे होंगे, डब्ल्यू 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 के बेस पर होंगे। तो डब्ल्यू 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 क्या है, अपने आप में एक स्टैंडर्ड है। ये आपको ये बताता है कि वेब पेज कैसे क्रिएट किए जाने हैं और वेब पेज कैसे डिस्प्ले होगा। डिस्प्ले बेसिकली दोस्तों डिस्प्ले को लेकर के यहाँ पर ये फोर्स करता है। डब्ल्यू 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 को कब बनाया गया दोस्तों, तो कह सकते हैं 1989 से 91 के बीच में बनाया गया है। किसने बनाया है? टिम बर्नर्स ली ने बनाया है, ठीक है। प्रपोज इन 1989 में इसको प्रपोज किया गया था। W W W become a reality with invention of H T M L and a text browser in 1990। तो फाइनली दोस्तों ये कह सकते हैं कि 1990 के अंदर जो है इसको डेवलप कर दिया गया था डब्ल्यू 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 को, और साथ में एच टी एम एल लैंग्वेज इसको भी यहाँ टिम बर्नर्स ली ने ही दोस्तों बनाया है, ठीक है। तो टिम बर्नर्स ली ने बहुत बड़ा काम किया है। क्या कह सकते हैं दोस्तों, एक तो इन्होंने क्या बनाया है हमारे लिए, एच टी एम एल लैंग्वेज को इंट्रोड्यूस करवाया और साथ में डब्ल्यू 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 के स्टैंडर्ड को डब्ल्यू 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 इन्होंने बनाया। जब भी कोई वेबसाइट खोलते हैं दोस्तों हमेशा आप देखते होंगे लिखा होता होगा H T T P S colon double slash, उसके बाद क्या देखते हैं आप W W W dot Facebook dot com. Suppose अगर अपन Facebook का एग्जाम्पल ले रहे हैं तो। इसी टाइप से दोस्तों अगर अपन बात करें डिफरेंस क्या है, difference between internet and W W W, तो इंटरनेट क्या काम करता है, internet is a computer based world wide wide communication network which is composed of large number of smaller interconnected network, ठीक है। तो इसमें क्या कर सकते हैं आप, कंप्यूटर को कनेक्ट करने का काम करते हैं इंटरनेट के साथ। जबकि आपके पास में डब्ल्यू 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 क्या है, the world wide web is a set of program standard and protocol that allows the multimedia and hypertext file to be a created, displayed and linked on the internet. तो दोस्तों ये जो डेफिनेशंस आप देख रहे हैं, ये डेफिनेशन आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप एक काम कर सकते हैं दोस्तों, चाहे तो इसका एक स्क्रीनशॉट लेकर के आप अपने पास रख सकते हैं। आई होप दोस्तों आप लोगों ने इसका एक स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो नेक्स्ट अगर अपन बात करें, इसके बाद जो अपना पॉइंट आने वाला है दोस्तों वो आपके पास है इंटरनेट टर्मिनोलॉजीज। कुछ इंटरनेट टर्मिनोलॉजीज है जो हम लोग देखने वाले हैं। दोस्तों एक नाम आता है फॉर्म। फॉर्म क्या होता है आपके पास, where people can seek help and advice about a topic. किसी एक टॉपिक के बारे में हम लोग जो है किसी को एडवाइस कर सकते हैं, हम लोग उनको जो है वो कुछ हेल्प कर सकते हैं। इसी टाइप से दोस्तों आपके पास आता है यहाँ पर रिसर्च डेटाबेस। क्या होता है, used by universities and large companies जो है वो डेटाबेस को रिसर्च करती है। बहुत सारा डेटा जब हमारे पास पड़ा होता है उसको रिसर्च करने का काम यहाँ हम लोग जो है करते हैं, ठीक है। इसी टाइप से आपके पास आता है यूजनेट। यूजनेट क्या होता है, discussion group about a specific subject from the latest boy and band to favourite pet, for example Google group. तो गूगल एक ग्रुप है जहां आप कुछ भी सर्च कर सकते हैं, तो एक टाइप का वो यूजनेट आपके पास होता है।
इसी टाइप से दोस्तों नेक्स्ट अगर अपन बात करेंगे तो अपने पास आता है इंटरनेट टर्मिनोलॉजीज में, वो है ईमेल। ईमेल क्या होता है? ईमेल का मतलब है दोस्तों आपके पास इलेक्ट्रॉनिक मेल। तो ईमेल किसके लिए स्टैंडर्ड होता है दोस्तों? कह सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक मेल के लिए। क्या करता है दोस्तों? It is a method to send messages from one computer to another computer through the internet. तो आप इंटरनेट के साथ जो है वो आप किसी को ईमेल सेंड कर सकते हैं। दोस्तों मैं यहाँ आपको ऐसे बोल देता हूँ कि इंटरनेट के थ्रू हम लोग करते हैं, लेकिन ये जरूरी नहीं है, क्योंकि आप बिना इंटरनेट के भी दोस्तों ईमेल कर सकते हैं। कैसे? तो उसके लिए अपने पास जो है वो ईमेल सेंड करने के दो तरीके होते हैं। एक होता है दोस्तों जो आप ब्राउजर के थ्रू करते हैं, जैसे आप जीमेल की बात करें। एक होता है दोस्तों आपके पास जब आप अपना एक लोकल एरिया नेटवर्क बनाते हैं तो वहां पर भी आप अपने ईमेल सॉफ्टवेयर को एस्टैब्लिश करवा सकते हैं। जैसे दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट का आउटलुक है, तो वहां बिना इंटरनेट के भी दोस्तों आप अपने लोकल एरिया नेटवर्क में जितने कंप्यूटर है उसको आप ईमेल सेंड कर सकते हैं बिना इंटरनेट के भी। लेकिन जनरल टर्म में बात करें तो दोस्तों ईमेल जो है वो इंटरनेट के थ्रू हम लोग सेंड करते हैं, इसलिए यहाँ पर भी मैंने इंटरनेट वर्ड को यूज किया है। उसके बाद आता है दोस्तों आपके पास ईमेल एड्रेस। ईमेल एड्रेस क्या होता है? तो दोस्तों सपोज कि मैं अगर बात करूं एक ईमेल एड्रेस को लेकर के X Y Z at the rate suppose की दोस्तों आपके पास है जी मेल डॉट कॉम, ठीक है। तो यहाँ पर एक्स वाई जेड अलग पार्ट है, एट द रेट अलग पार्ट है और जी मेल डॉट कॉम आपके पास एक अलग पार्ट हो जाता है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि ईमेल एड्रेस जो है उसको हम लोगों ने थ्री पार्ट में डिवाइड किया है। एक दोस्तों अपने पास यहाँ पर जो पार्ट है वो अपने पास आ रहा है यूजर नेम, दूसरा आ रहा है एट द रेट और तीसरा अपने पास आ रहा है डोमेन, ठीक है। तो देखते हैं इसको, इसकी डेफिनेशन देखते हैं। Every email has a unique electronic post office box with a unique address on the network where email can be sent. This unique address is known as email address, ठीक है। और ये जो ईमेल है, each email address has three sections. कौन कौन से हो गए दोस्तों? तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, हम क्या कह सकते हैं कि ये जो है आपके पास हो गया आपका यूजर नेम। उसके बाद क्या आता है दोस्तों आपके पास एट द रेट, और उसके बाद आपके पास क्या आ जाएगा यहाँ पर, तो ये आपका हो जाएगा यहाँ पर डोमेन, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग कह सकते हैं ईमेल जो है उसके तीन पार्ट अपने पास होते हैं। आई होप दोस्तों क्लियर है आप लोगों को। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो अपने पास आता है इंस्टेंट मैसेजिंग, यानी कि दोस्तों आपके पास आता है आईएम। आप लोग ये जो यूज करते हैं ना आजकल, फेसबुक चैट कर रहे हैं, ठीक है, व्हाट्सएप चैट कर रहे हैं, सिग्नल को आप यूज कर रहे हैं, जिस जो भी ऐप आप यूज करते हैं, जो भी वेबसाइट्स आप यूज करते हैं दोस्तों, जिसमें जैसे ईमेल में क्या होता है, मैं आपको भेजूंगा, आप बहुत देर बाद देखेंगे, बहुत देर बाद आप रिप्लाई करेंगे, मतलब वो थोड़ा स्लो है। लेकिन जब आप चैट करते हैं, ऑनलाइन चैट करते हैं, जब रियल टाइम पर, जैसे मैं आपसे कह रहा हूं आपने पढ़ा, आपने मुझे रिप्लाई किया, रियल टाइम पे जो अपना चैट होता है उसको अपन क्या कहते हैं, इंस्टेंट मैसेजिंग, यानी कि आईएम। तो आईएम क्या हो गया दोस्तों, हम लोग कह सकते हैं instant messaging also known as IM is an online communication method used to connect two or more people in real time for back and forth conversion, ठीक है। तो आप जो है ये कन्वर्सेशन अगर आप करना चाह रहे हैं तो उसके लिए आप जो है क्या यूज करते हैं अपने आईएम सॉफ्टवेयर को।
ठीक है, आईएम की फुल फॉर्म क्या है? इंस्टेंट मैसेजिंग। तो जब आप चैटिंग करते हैं तो आप आईएम सॉफ्टवेयर को यूज में लेते हैं। आई होप क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों क्लाइंट। अब क्लाइंट और सर्वर दो नाम आते हैं दोस्तों। जब मैं Facebook चला रहा होता हूं तो दोस्तों ये मेरा लैपटॉप है और कहीं सर्वर होता है, उस सर्वर के साथ मैं कनेक्ट होता हूं। तो दोस्तों ये जो है ना, इसको क्या कहेंगे? मेरे कंप्यूटर को क्लाइंट, और वो कंप्यूटर जिससे मैं कनेक्ट होता हूं उसको अपन क्या कहते हैं? सर्वर। अब ये सर्वर जो है वो अपना खुद का भी हो सकता है। अगर Facebook चला है तो दोस्तों Facebook का सर्वर अपना नहीं होगा, लेकिन जब अपन लोकल एरिया नेटवर्क बनाते हैं तो हम चाहें तो दोस्तों हमारे ऑर्गेनाइजेशन में एक ऐसा कंप्यूटर सिस्टम बना के रख सकते हैं जो अपने आप में एक सर्वर की तरह काम करे। ठीक है, तो सर्वर आपका लोकल भी हो सकता है, उसमें कोई इश्यू नहीं है। अब देखिए यहाँ पर एक इमेज बनाई है दोस्तों, जिसमें आप देख रहे होंगे एक कंप्यूटर जो है वो क्या कर रहा है, रिक्वेस्ट भेज रहा है। किसको? सर्वर को। और सर्वर दोस्तों उस रिक्वेस्ट का वापस क्या कर रहा है, रेस्पॉन्स अपने को सेंड कर रहा है। मैं Facebook चलाता हूं, मैं बोलता हूं कि भाई मुझे इसका डेटा डिस्प्ले करो, तो Facebook डिस्प्ले करता है। मैं गूगल से कहता हूं भाई ये वाला डेटा मुझे सर्च करके बताओ, तो वो डेटा सर्च करके दिखाता है। तो मैं क्या करता हूं, रिक्वेस्ट करता हूं, और उस रिक्वेस्ट को पूरा करना है नहीं करना है, यानी उसका रेस्पॉन्स क्या है वो सर्वर वापस मेरे सिस्टम पे भेजेगा। तो दोस्तों मेरा कंप्यूटर क्या कहलाएगा, क्लाइंट, और वो कंप्यूटर जो मेरी रिक्वेस्ट को पूरा करेगा या जिसको भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा वो कंप्यूटर क्या कहलाएगा, अपना सर्वर। ठीक है, तो यहां देखते हैं दोस्तों क्लाइंट क्या है, any computer on the network that request services from other computer on the internet, वो क्या कहलाएगा, क्लाइंट। ऐसे ही दोस्तों आपके पास सर्वर क्या कहलाएगा, any computer that receives request from client computers, process and send the output. Web servers respond to web related request. There can be other types of server to handle different types of request और actions. ठीक है, तो आपके पास बहुत सारे अलग-अलग टाइप के सर्वर्स हो सकते हैं। आई होप दोस्तों क्लियर, और आपको ये क्लाइंट और जो सर्वर है वो बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा। ऐसे दोस्तों नेक्स्ट अगर अपन बात करते हैं तो अपने पास आता है वेब पेज और पोर्टल। वेब पेज क्या होता है दोस्तों, एक वेबसाइट है उसका एक पेज, एक सिंपल सा कहें तो दोस्तों किसी एक वेबसाइट के एक सिंगल पेज को अपन क्या बोल सकते हैं, वेब पेज। वैसे ही अपने पास वेब पोर्टल क्या होता है दोस्तों, तो ये आपके पास ये भी एक टाइप की वेबसाइट होती है, लेकिन ये दोस्तों आपको बहुत सारी जो चीजें आपको अवेलेबल करवाती है। देखते हैं आखिर क्या है। तो दोस्तों कह सकते हैं वेब पेज नहीं, एनी डिजिटल पेज, कोई भी डिजिटल पेज और डॉक्यूमेंट होस्टेड ऑन इंटरनेट, जैसे एक्सेसिबल वाया इंटरनेट, जिसको आप इंटरनेट के थ्रू एक्सेस करते हैं। दोस्तों अगर मैं बात करता हूं डब्ल्यू एस क्यूब टेक को लेकर के, तो डब्ल्यू एस क्यूब टेक की एक वेबसाइट है, ठीक है, आप जो देख सकते हैं, और साथ में उसका एक पेज भी है।
उस पेज पे कोई भी दोस्तों आप चाहें तो अबाउट अस पेज ओपन कर सकते हैं, कोर्सेज पेज ओपन कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट अस पेज ओपन कर सकते हैं, कोई भी एक पेज, वो एक सिंगल पेज क्या कहलाता है आपका एक वेब पेज। अब अगर अपन बात करते हैं वेब पोर्टल को लेकर के, तो वेबसाइट और सर्विसेज, ठीक है, और सर्विसेज या service that offers a broad array, ठीक है, broad array of resources such as email, forum, search search engines है अमंग अदर। जैसे एमएसएन है आपके पास में, याहू है आपके पास में, इंडिया टाइम आपके पास है, ऐसी बहुत सारी आपके पास वेबसाइट्स होती है जो दोस्तों आपको बहुत सारी सर्विसेज देती है, जहां आप सर्च भी कर सकते हो, जहां आप मेल कर सकते हो, जहां आप डेटा सर्च कर सकते हो। इवन की कह सकते हैं दोस्तों गवर्नमेंट की भी बहुत सारी आपके पास ऐसी वेबसाइट्स होती है, ऐसे बहुत सारे पोर्टल्स होते हैं जहां आप जाएं और वहां पर दोस्तों जितने दूसरे डिपार्टमेंट हैं उन सभी के लिंक्स अवेलेबल होते हैं। आप किसी पे भी क्लिक करो, आप कहीं पर भी जा सकते हो। जैसे सीबीएसई की आप देख सकते हो, सीबीएसई के वेबसाइट पर आइए दोस्तों, गवर्नमेंट के दूसरे पोर्टल पे जा सकते हो, दूसरे पोर्टल के थ्रू दोस्तों आप सी एस सीबीएसई के पोर्टल पे भी आप आ सकते हैं। तो ये आपके पास आपस में क्या होता है, लिंक्ड होते हैं, ठीक है। इसी टाइप से अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट अपने पास आता है वेब ब्राउजर। वेब ब्राउजर क्या होता है दोस्तों, आपके पास एक टाइप का सॉफ्टवेयर, एक टाइप का प्रोग्राम होता है। जैसे आप ये देख रहे हैं गूगल क्रोम है, मोजिला फायरफॉक्स है, आपके पास सफारी है, इंटरनेट एक्सप्लोरर है, एज है, ओपेरा है, बहुत सारे ऐसे नाम है जो हम लोग यूज करते हैं। क्या काम, ये क्या काम आते हैं दोस्तों? तो हम लोग जानते हैं कि वेबसाइट्स पे जो कंटेंट है, वेबसाइट्स पे जो पेजेस हैं, जो वेब पेजेस हैं, उनको देखने के लिए हमें एक स्पेशल टाइप के सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट होती है। उसको क्या कहते हैं अपन, वेब ब्राउजर, जो क्या करता है, वेब पेज को ब्राउज करता है हमारे लिए और फिर उसके बाद हमें वो डिस्प्ले करवाता है। तो अब प्रोग्राम और software on a client computer that retrieves information from the web, जो वेब से अपने डेटा को, अपने इंफॉर्मेशन को रिट्रीव करता है और क्लाइंट कंप्यूटर पे वो इंफॉर्मेशन को वो शो करता है, डिस्प्ले करता है। कुछ एग्जाम्पल है, इंटरनेट एक्सप्लोरर है, स्पेलिंग में थोड़ा सा गड़बड़ है, गूगल क्रोम है, मोजिला फायरफॉक्स है, नेटस्केप नेविगेटर है, आपके पास मोज़ेक है, ओपेरा है, सफारी है, आपके पास लिंक्स है, ऐसे बहुत सारे आपके पास है। यहाँ पर एक स्पेलिंग मिस्टेक है बस, ठीक है, बाकी कोई इश्यू नहीं है। चलिए, तो आई होप दोस्तों ये भी आपको समझ में आया होगा कि आखिर वेब ब्राउजर आपके पास क्या कुछ होते हैं। ऐसी दोस्तों वेब क्लाइंट के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। वेब क्लाइंट क्या हो गया, तो दोस्तों ये वेब है, ये भी यूज कर रहा है, ये भी यूज कर रहा है, ये भी यूज कर, सब लोग यूज कर रहे हैं। अब web client is a program और a component of client side that request and use services provided by a web. तो दोस्तों जो मैं कह रहा था क्लाइंट मशीन, क्लाइंट कंप्यूटर, वो अपने आप में क्या कहला सकता है, वेब क्लाइंट भी कहला सकता है, क्योंकि वो क्या करता है, रिक्वेस्ट करता है, सर्वर उस रिक्वेस्ट को पूरी करता है, ठीक है। तो यही लाइन है, web client is a program और a component of client side that request and uses services provided by the web server.
ठीक है, इसके बाद अगर अपन बात करें, इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। Example of web clients are web browser, are specific page, specific web page with components fetching information from web server. ठीक है, तो वेब सर्वर से लेना, ईमेल प्रोग्राम है, फाइल शेयरिंग प्रोग्राम है, चैट प्रोग्राम से, ये सब आपके पास जो है वो वेब क्लाइंट्स मशीन पे हम लोग यूज करते हैं। इस तरीके से नेक्स्ट अगर अपन देखें तो अपने पास आता है दोस्तों U R L, uniform resource locator. दोस्तों Facebook का एड्रेस आपको शायद पता होगा, यही है H T T P S colon double slash W W W dot Facebook dot com slash जो भी है। तो जब ये आप लिखते हैं दोस्तों तो ये आपके पास क्या कहलाता है, वेबसाइट का एक एड्रेस कहलाता है। इस एड्रेस को अपन साथ में और क्या बोल सकते हैं, यू आर एल, यानी कि uniform resource locator. It is the unique address of a web page on internet. तो इंटरनेट पे दोस्तों बहुत सारा डेटा पड़ा है, उसमें से आपको कौन सा डेटा चाहिए, उसका एक पाथ, उसका एक एड्रेस आपके पास होना जरूरी है। वो एड्रेस आपका क्या कहलाता है, U R L, uniform resource locator. तो ऐसे लिखा है एच टी टी पी या एच टी टी पी एस जो भी है, Facebook सिक्योरिटी देता है इसलिए वहां एच टी टी पी एस लिखा होता है। बाकी कुछ वेबसाइट्स पे आपको एच टी टी पी भी दिख सकता है, ठीक है, एस फॉर सिक्योर है। इसी तरीके से दोस्तों अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट अपने पास जो है वो आता है ब्लॉग, ब्लॉगर और ब्लॉगिंग। ब्लॉग क्या होता है दोस्तों, जैसे Facebook पे आप लोग कह सकते हैं पोस्ट अपलोड करते हैं, कोई भी पोस्ट अगर आप डालते हैं, ठीक है, तो वो क्या है आपका एक कह सकते हैं पोस्ट है। ऐसे कुछ वेबसाइट्स होती है, ब्लॉगिंग वेबसाइट्स होती है, जहां पर कुछ लोग अपने मन की बातें लिखते हैं, लाइक अपने थॉट्स, व्यूज, आपका अपना जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करते हैं हम लोग। उसमें टेक्स्ट भी लिख सकते हैं, उसमें हम लोग कोई वीडियो डाल सकते हैं, उसमें कोई इमेजेस डाल सकते हैं, बिल्कुल वैसी जैसे दोस्तों हम लोग Facebook पे भी काम करते हैं। तो वो बंदा जो मैसेज डाल रहा है उस मैसेज को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, ब्लॉग बोलते हैं। इसके साथ वो बंदा जो ब्लॉग डाल रहा है उसको अपन क्या कहते हैं, ब्लॉगर कहते हैं, ठीक है। और जो एक्शंस आपने किए उसको क्या कहते हैं अपन, ब्लॉगिंग। तो मतलब ब्लॉग क्या हो गया, ब्लॉग को शॉर्ट में क्या बोल, ब्लॉग शॉर्ट में है ब्लॉग, इसकी, इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाएगी, वेब लॉग, ठीक है, वेब लॉग। वेब लॉग जो है, a blog is a web page that serves as a publicly accessible personal ledger for an individual. A blog is a frequently updated online personal journal और डायरी, ठीक है। तो जर्नल और आपके पास जो एक टाइप का डायरी है, बिल्कुल वैसे ही जैसे अपन Facebook पे कर रहे होते हैं। ब्लॉगर क्या हो गया, the author of a blog is called blogger. A blogger is the one who regularly write and update entire in his और हर ब्लॉग। उसके बाद दोस्तों ब्लॉगिंग क्या हो गया, the action of writing blog is called, ठीक है, तो इसको अपन क्या कह सकते हैं, ब्लॉगिंग। इसी तरीके से दोस्तों अगर अपन नेक्स्ट देखें तो अपने पास क्या आता है, न्यूज ग्रुप। न्यूज ग्रुप क्या हो गया, news group are internet discussion forum where groups of users with common interest, यानी कि आप एक पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में ही आप लोग उसके कम्युनिकेट होते हो। तो इंटरनेट पे बहुत सारे आपके पास ऐसे कुछ फीचर्स मिलते हैं, आपको बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स मिलती है जहाँ एक पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में हम लोग जो है कुछ डिस्कस कर सकते हैं। तो न्यूज़ ग्रुप क्या हो गया? News group are internet discussion forum where groups of user with common interest gather to discuss on a common topic of interest. तो उनका जो इंटरेस्ट है, एक पर्टिकुलर टॉपिक है, उसके बारे में आप क्या सोचते हैं, मैं क्या सोचता हूँ, इस टाइप से आपके पास क्या एक टाइप का कह सकते हैं एक न्यूज़ ग्रुप है आपके पास। तो बहुत सारे लोग लगे हैं किसी एक टॉपिक के बारे में कहीं कुछ कह रहे हैं, न्यूज़ ग्रुप आपके पास हो जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों कुछ टर्म्स जो हैं इंटरनेट से रिलेटेड हम लोगों ने आज अपने इस वीडियो में डिस्कस करी है। अगले वीडियो में दोस्तों मैं आपको और भी बहुत सारे टॉपिक बताने वाला हूं जो अपने चैप्टर वन से रिलेटेड है। दोस्तों यहाँ पर मैं जो है वो टर्म वाइज अपने सिलेबस नहीं बना रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर चाहता हूँ कि सारे के सारे कंटेंट अपने पास अवेलेबल रहे, लाइक टर्म वन का भी होगा, टर्म टू का भी होगा, ठीक है। तो मैं ये चाहता हूं कि दोस्तों सारा का सारा कंटेंट मैं आपको डिलीवर करूं। केवल इस साल ही सीबीएसई ने टर्म वन का, टर्म टू का कॉन्सेप्ट रखा है, अगले साल से फिर कॉमन है। तो ये वीडियोस जरूरी नहीं है कि हम लोग सिर्फ इसी साल के लिए देखेंगे, अगले साल के लिए दोस्तों फिर कुछ लोग इस वीडियोस को देख रहे होंगे तो उनके लिए थोड़ा ये ईजी रह जाएगा, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों यहाँ मैं अपनी बुक जो है वो स्टार्टिंग से ले रहा हूँ, एंड तक हम लोग जाने वाले हैं। दोस्तों कुछ भी कहना चाहते हैं तो आप कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.